हेलो दोस्तों, मेरे चैनल SUKHSAMRIDHIUPAY में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। जैसा कि सपने में हमें बहुत सी ऐसी चीज़ें दिखाई देती हैं जो हमारी ज़िंदगी से कुछ न कुछ ताल्लुक़ रखती हैं। ऐसे में कई बार किसी व्यक्ति का सपने में आ जाना भविष्य की जुड़ी जानकारी का संकेत देता है। इसी के साथ आइए जानते हैं सपने में पूर्वजों का दिखाई देना किस बात का संकेत देता है। पितृपक्ष सपने हमें भविष्य के बारे में होने वाली घटनाओं से अवगत कराते हैं। ऐसे में अब पितृपक्ष आरंभ हो गया है। एक और ऐसा मौका है जब हमारे पितृ हमें भविष्य में होने वाली घटनाओं का संकेत देते हैं। अगर आपको सपने में आपके पूर्वज या पितृ दिखाई देते हैं तो इस तरह के सपनों को कभी टालें नहीं, बल्कि इनका अर्थ समझने की कोशिश करें और सतर्क हो जाएं आपके पूर्वज आपको क्या बताना चाह रहे हैं। तो जानते हैं कि पितृ क्या देते हैं संकेत। कई बार आपने सपने में देखा होगा कि आपकी पूर्वज जो हैं आपकी तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं, तो समझ जाएं कि वह आपके जीवन में आ रही बाधाओं और परेशानियों से दुखी हैं और वह आपकी मुसीबतों को कम करने के लिए आपकी तरफ हाथ बढ़ाकर मदद देने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये बहुत बड़ा संकेत होता है। सपने में देखा होगा आपने कभी कि कई बार हमारे पूर्वज होते हैं तो घर के किसी कोने में चुपचाप खड़े दिखाई देते हैं, तो समझ जाइए कि आपके पितृ आपसे बहुत ही अपेक्षा रखते हैं और वह चाहते हैं कि आप उनसे उनके लिए पूजा पाठ करें, उनकी शांति के लिए जो भी धार्मिक उपाय हैं उन्हें करवाएं। साथ ही इस बात का भी संकेत है कि आपके जीवन में कोई परेशानी आने वाली है। अगर आपके अपने पूर्वज रोते हुए दिखाई दे रहे हैं तो इसका मतलब होता है कि वह किसी तरह कष्ट में है और उनकी आत्मा को शांति नहीं मिल रही है। उनकी आत्मा की शांति के लिए आपको पिंडदान जरूर करना चाहिए। उपाय के तौर पर बता दें कि आपको पितृपक्ष में पितृ शांति के लिए पूजा पाठ जरूर करवाना चाहिए। इसके अलावा आप चाहें तो पितरों की शांता के शांति के लिए पंचबलि दान कर सकते हैं। इसके लिए आपको पितरों के नाम से भोजन कराना, ब्राह्मण, कुत्ते, बिल्ली, कौवे को, गाय को दान करना चाहिए। पितरों की शांति के लिए भगवत पुराण का पाठ भी सुनने से और करवाने से बहुत ही शांति मिलती है। गरुड़ पुराण के अनुसार गया श्राद्ध का बहुत महत्व बताया गया है। गया में जाकर श्राद्ध कराने से सौ पीढ़ियों का उद्धार होता है और पितरों की आत्मा को भी शांति मिलती है। इस समय पितरों के समय गया में बहुत बड़ा मेला लगता है और वहाँ पर पितृ अपने पिंडदान किए जाते हैं। जिनके पितृ दोष लग रहा है, जो पितृ नाराज हैं या वैसे भी कोई पिंडदान करना चाहता है तो वो गया में इस समय सब लोग जाते हैं पिंडदान करने। तो वहाँ बहुत इस समय भीड़ लगती है।
तो जो भी कोई जाना चाहे जा सकता है। यदि आपने सपने में पितृ हमेशा एक दूसरे से बात करते हुए बार बार नजर आते हैं तो इसका मतलब होता है कि वे आपसे किसी घटना के प्रति सचेत कर रहे हैं, किसी अप्रिय घटना का पूर्व संकेत लेकर सपने में आते हैं ताकि उनसे वंशज की रक्षा हो सके। और ऐसे सपने अनुमोनन उन्हीं को आते हैं जिनके पितृ उनसे प्रसन्न होते हैं और इसी कारण वे अपने वंशजों को मुसीबत से बचाना चाहते हैं। यदि सपने में आपको अपने पूर्वज आपके उत्तर या आपके परिवार में नजर हो, नाराज होते या गुस्से में नजर आए तो समझ लें कि आपसे बेहद दुखी हैं, गुस्से में हैं। पितृदोष जिनकी कुंडली में होता है उनके सपने यह होता है कि वह शुभ नहीं होता। आपको अपने पितरों से प्रसन्न करने का प्रयास करना चाहिए। यदि आपको आपके पितृ आपके बाल संवारते हुए, जू निकालते हुए बालों में से इस तरह से दिखें तो परेशानी को दूर कर सकते हैं वे। इसका मतलब ये होता है कि वह ऐसा यह बताने कर, कर रहे हैं कि आपके ऊपर जो विपदा आई है वो उसे हर लेंगे, उसको ख़त्म कर देंगे, संकट मुक्त कर देंगे आपको। सपने में पितर यदि आपको मिठाई बांटते हुए दिख रहे हैं तो शुभ संकेत है कि इसके दो मतलब होते हैं। पहला तो ये होता है कि वह आपके कामों में बेहद प्रसन्न है। दूसरा ये होता है कि आपके मांगलिक कार्य होने वाले हैं और आपको सूचना देने के लिए ये आए हैं। यदि सपने में आपको पूर्वज चुपचाप आपसे कुछ मांगे नहीं, ऐसे ही खड़े हैं, आपसे खुश नहीं हैं, वे आपसे अपना मतलब यही कह रहे हैं कि पूजा पाठ करिए आप उनकी। तो यही थे। यदि सपने में आपके पूर्वज भटकते हुए दिखें तो वीरानी खोने का सपना दिखे या तो उन्हें मुक्ति की आस है आपसे, तो उनकी मुक्ति की पूजा करानी आपको चाहिए ज़रूर। तो ऐसे छोटे छोटे सपने थे मेरे हिसाब से। अगर आप रात के समय सोने से पहले कुछ अच्छी चीज़ें देखकर सोएंगे तो कुछ हद तक सपने अच्छे आते हैं। अगर आप लड़ाई झगड़ा देख के सोएंगे तो लड़ाई झगड़े के आएंगे। अगर आप पितरों को देखते हुए सोएंगे तो पितृ के सपने आएंगे। तो सपने इन चीज़ से ज़्यादा महत्व महत्व रखते हैं। शास्त्रों में माना जाता है कि पितृपक्ष में हमारे पूर्वज धरती पर किसी न किसी रूप में जरूर आते हैं। श्राद्ध के माध्यम से भोग के रूप में ऊर्जा ग्रहण करके अपने लोक में दोबारा चले जाते हैं। लेकिन कई बार हमसे पितर संतुष्ट नहीं होते हैं तो वे सपनों के माध्यम से हमें संकेत देते रहते हैं। आपको पितृपक्ष में ऐसा भी कई बार पितरों ने सपने आते होंगे, अलग-अलग भाव के नजर आते हैं, तो इनको समझ पाना बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो आज मैंने उसी की बात बताई है। आपके अगर पितरों के सपने आते हैं तो आप इन संकेतों के जरिए आप समझ सकते हैं। लेकिन समझना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पितृ हमारे जो होते हैं वो सपने में ही बात कर कर जाते हैं, तो उनकी बातों को समझें और उनके उपाय करें। video उपयोगी लगे तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करिएगा, जो आगे video मिलती रहे, और कमेंट्स में हर हर महादेव जरूर लिखिएगा।